आज एक मैं कविता पढ़ रहा हूँ जिसका शिर्षक है नारी तेरे रूप अने इस कविता में नारी के विभिन रूपों की चर्चा हमने की है सुनिए और आनन्द लेजिए नारी तुम प्यूशकांती का जग में एक धवल दीप हो दूर कर धर्टी से तम को बनती रही खुद पर दीप हो चाहा जिसने जिस रूप में उसी रूप में तुम उसे मिली स्वेम जल कर जोती बनी मानों घन के बीच खिली धूप हो चाहा जिसने जिस रूप में उसी रूप में तुम उसे मिली स्वेम जल कर जोती बनी मानों घन के बीच खिली धूप हो माता बनी तुमने जनी खुद अपने उदर से शिशु को बन बहन आई धरा पर था मने भाई की कलाई माता बनी तुमने जनी खुद अपने उदर से शिशु को बन बहन आई धरा पर धत्था मने भाई की कलाई दादी नानी का रूप धर का रिष्टे तुमने कई-कई निभाई भार्या के रूप में तुमने सदा स्वामी भक्ती दिखलाई धर रूप माता का तुम रोते शिशु को बहलाती रही हो धर रूप माता का तुम रोते शिशु को बहलाती रही हो अपने दिल के जख्मों को खुद ही सहलाती रही तुम अपने जख्मों को खुद ही शहलाती रही तुम जब जब पुकारा जिसने कभी हस-हस कराती जाती रही तुम दुर्गा बनी बैश्नों बनी पर कभी न नैनों से हमने देखा रूप काली का धर-धरा पर आते जाते कभी तुम्हें न देखा ग्यान से अंजान को सरसोती की आराधना में लीन देखा पर सेवा की परतिमूर्ती बन अहर्निश्यवा में तुम्हें ही देखा रूप रहा हो कोई तुम्हारा परहित में सदातत्पर रही तुम् नर्स्वनी कहलाई सिष्टर रोगियों की सेवा करती रही तुम रूप रहा हो कोई तुम्हारा परहित में सदातत्पर रही तुम् नर्स्वनी कहलाई सिष्टर रोगियों की सेवा करती रही तुम नारी तेरे रूप ने किसकिस रूप की पूजा करे हम नारी तेरे रूप ने किसकिस रूप की पूजा करे हम माता बन आई जब तुम्ही तो अकेली पूछती रही हो रूप रहा हो कोई तुम्हारा परहित में सदात पर रही तुम नर्समनी कहलाई सिष्टर रोगियों की सेवा करती रही तुम नारी तेरे रूप ने किस-किस रूप की पूजा करे हम माता बन आई जव तुम्ही तु अकेली पूष्टी रही हो धे बना सेवा तुम्हारा जग में बन सहचरी रही तुन रत विरत सेवा में सबकी सदा जिवन में सफल रही तुन रूप चांदनी का धर धरा पर तुम्हें के बीच चमकती रही धन्य धरा धरनी धर धरनी धरती के रूप में सदा रही तुन